नमस्ते, PMC Hindi के Doctor Se Pucho प्रोग्राम में आप सभी मित्रों का स्वागत है। यहाँ पर हम सीखते हैं ध्यान से और ध्यान से जुड़ी हुई आध्यात्मिक चिकित्सा पद्धति, प्राकृतिक चिकित्सा पद्धति से खुद को हम कैसे स्वस्थ करें, स्वस्थ बनाएं। meditation हमारे भीतर ऊर्जा के संचार को बढ़ाता है और हमें हमारी स्पिरिचुअल एनाटॉमी के प्रति जागृत करता है। अपने हेल्थ को अगर हम खुद से बेहतर करना चाहते हैं तो हमें अपने आप को एजुकेट करना होगा, पढ़ना होगा, समझना होगा और समझते हुए जिंदगी जीना होगा। अगर हम बस जिंदगी जी रहे हैं तो उसमें बीमारियां आएंगी, समस्या आएंगी। हमें हर दिन सीखना चाहिए, हर दिन पढ़ना चाहिए और सिर्फ अपने लिए नहीं, अपने आसपास के लोगों को हेल्प करने के लिए भी सीखना चाहिए। दुनिया में इतनी सारी बीमारियां हैं, हम Doctor Se Pucho प्रोग्राम में आपके सवालों को लेते हैं। जो आपको हेल्थ इशू नहीं है तो भी आप सीख कर रखिए ताकि आप किसी दूसरों की मदद कर सकें। और जो बेसिक बातें हैं वो ध्यान है, जिसमें हम अपने मन को शांत करते हैं और अपने भीतर ऊर्जा को भरते हैं। और जब ऊर्जा बढ़ने लगे तो अपने चक्रों को बैलेंस करना, अपने नाड़ियों को संतुलित करना, अपने प्राणमय कोष पे काम करना। तो हमारी जो स्पिरिचुअल एनाटॉमी है उसे मैं फिर से एक, एक बार दोहराता हूं, आप हम समझ लें। अन्नमय, प्राणमय, मनोमय, विज्ञानमय, आनंदमय, ये सीक्वेंस भी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हमारा फिजिकल बॉडी है, उसके बाद एनर्जी बॉडी है, प्राण ऊर्जा से बना हुआ एनर्जी बॉडी, फिर उससे सूक्ष्म हमारे मन, हमारी सोच का मनोमय कोश, और उससे रिफाइन हमारे कर्मों पर आधारित हमारा विज्ञानमय कोश। हमें सभी को समझना है और उन्हें अच्छा बनाना है। कर्म के लेवल पे हमें दूसरों की हेल्प करनी चाहिए, सर्विस करनी चाहिए। हमें सिर्फ अपने लिए जीवन नहीं जीना चाहिए, हमें समाज के लिए, मानवता के लिए भी थोड़ा जीवन जीना चाहिए, तो हमारा विज्ञानमय कोश अच्छा होगा। मनोमय कोश में अलग-अलग विचार, आज आपके सवालों को लिया जाएगा।
तो आपके सवालों को पर डिस्कस करते हुए हम समझेंगे कि कौन से विचार हमें बदलने हैं। अगर हमें किडनी की समस्या है, अगर हमें लीवर की समस्या है, तो कौन सा विचार हमारा गड़बड़ है। चलिए मैं आपकी समस्याओं के अनुसार आपकी बातों को बताता हूँ। कुछ बातें तो आपको आपने सुन रखी हैं, कुछ बातें आपको पता है, लेकिन हर एक मामले में जितना हमें पता है उससे और गहराई में हम उतर सकते हैं। किडनी अगर काम नहीं कर रही है तो कि आप किडनी पर एनर्जी दे रहे हैं, ऊर्जा भेज रहे हैं, जो एनर्जी ऊपर उतर रही है, देखिए आप एनर्जी दे रहे हैं, जो पर्सन है उन्हें खुद भी ध्यान में बैठना चाहिए। सिर्फ आप एनर्जी ना दें। देखिए विज्ञानमय कोश में हम जब जाएंगे तो कर्म कर्म के सिद्धांत हमें समझने हैं। जो पर्सन सफर कर रहा है उनको भी अपने ऊपर काम करना है, उनको ही ज्यादा अपने ऊपर काम करना है, तो उन्हें समझदार बनना होगा, उन्हें खुद ध्यान में बैठना होगा, तो उनके कर्माज, उनके वाइब्रेशन चेंज होंगे। किडनी जो है वो स्वाधिष्ठान चक्र से जुड़ा हुआ है, तो किडनी के साथ साथ स्वाधिष्ठान चक्र पर भी काम करना है। हमें स्वाधिष्ठान चक्र के नेचर को समझना चाहिए। मूलाधार चक्र से ऊपर है वो और जल तत्व से जुड़ा है। तो जब भी हम किसी वाटर बॉडी को देखते हैं, हम अपने स्वाधिष्ठान चक्र के प्रति थोड़े कॉन्शियस बने। जब भी हम पानी को देखते हैं, अपने भीतर जल तत्व के चक्र को संतुलित करना, चक्र पे काम करना है, नाड़ियों पर काम करना है, मनोमय कोश के माध्यम से, विजुलाइजेशन के माध्यम से हम काम कर सकते हैं। जो पेशेंट हैं उनको खुद दिन में दो बार तीन बार ध्यान में बैठना चाहिए। अगर वो अपने आप को स्वस्थ करने के लिए कंसर्न है तो वो जरूर ध्यान में बैठेंगे। ध्यान की ताकत जो है अगर रियलाइज थोड़ी सी भी हो जाए तो हीलिंग होने लगती है। और किडनी के पोजीशन को आप ठीक से समझ के रखिए, वहां पर हाथ रखने से फर्क पड़ेगा। जो meditation खुद कर रहे हैं, meditation के अलावा विजुलाइजेशन का हम सहारा ले सकते हैं। कल्पना कल्पना शक्ति से हम अपने भीतर जागृत कर सकते हैं ऊर्जा को और ऊर्जा को कंसंट्रेट कर सकते हैं। तो किडनी का आप शेप और साइज जान कर रखें, समझ के रखें। आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, आप गूगल पे, यूट्यूब पर डायरेक्ट भी देख सकते हैं। अपने ध्यान के अंत में आप ध्यान में जब बैठते हैं, ध्यान के अंत में ध्यान में हमारी ऊर्जा बढ़ जाती है। और जब बढ़ी हुई ऊर्जा है उसके बाद अगर हम वहां पर किडनी को मुस्कुराता हुआ देखें तो हमारे भीतर किडनी एक्टिव होने लग जाएगी। तो किडनी को स्माइल करते देख, देखना है, किडनी पर प्रकाश देखना है, दिव्य प्रकाश। वो नीले रंग का प्रकाश आप देख लेते हैं, वाइट ब्लू, ब्लू वाइट या गोल्डन लाइट देख सकते हैं। तो स्पिरिचुअल एनर्जी जो है वो बहुत लाइट के नज़दीक है, तो जब अगर हम वहाँ पे लाइट देखें तो उसका फंक्शन एक्टिव होने लग जाएगा। डॉक्टर जो डिस्पेंजा की पुस्तक यू आर द प्लेसबो, उस पर स्वाध्याय pmc hindi पर यूट्यूब चैनल पर मेरा अवेलेबल है, उसे हम सुने या हम उसकी बुक पढ़ें। डॉक्टर जो डिस्पेंजा का स्पाइन का फ्रैक्चर हो गया था और वो भी थोरेसिस वर्टिब्रा के लेवल का, थोरेसिस मतलब चेस्ट रीजन का, इतने ऊपर का वर्टिब्रा का फ्रैक्चर है। ऑपरेशन तो जरूरी है, लेकिन उन्होंने ऑपरेशन नहीं कराकर उसको बिस्तर पे लेटे लेटे, स्पाइन फ्रैक्चर है तो खड़े हो नहीं सकते, बिस्तर पे लेटे लेटे वो meditation करते हैं, विजुलाइज करते हैं। तो थ्री डी एनाटॉमी, उसकी जो बनावट है उसके शेप में अगर हम लाइट को हम विजुलाइज करें तो हमारी एनर्जी वहां पर, जो meditation की एनर्जी है, meditation के दौरान हमारी सुषुम्ना नाड़ी में जो ऊर्जा उतरती है वो ऊर्जा विजुलाइजेशन के माध्यम से कल्पना जब हम करेंगे तो वहां पर ऊर्जा जमा होने लग जाएगी किडनी के रीजन में। किडनी का लोकेशन हमें समझ के रखें, वो पीछे से ज़्यादा नज़दीक है। हमारी मुट्ठी अगर हम बांधें तो जितनी मुट्ठी बड़ी जितनी बड़ी होगी, इतनी बड़ी या इससे थोड़ी से बड़ी, इस साइज की किडनी होती है। और किडनी का जो शेप होता है, जो राजमा है, किडनी बीन, उसके जैसा कुछ होता है। किडनी का शेप, साइज, हम किसी भी इंटरनल ऑर्गन की हीलिंग जब कर रहे हो तो हमें उसका थोड़ा बनावट थोड़ा पता हो तो हम ज़्यादा इफेक्टिव हो जाएगा हमारी, हमारे हीलिंग का प्रयास। तो गूगल है, यूट्यूब है, आज, आज तो बहुत आसानी से हम किसी का भी स्ट्रक्चर जा सकते हैं। आप यूट्यूब पे जाइए, किडनी टाइप कीजिए, उसका देख लीजिए, अच्छे से समझ लीजिए। दिन में तीन बार, दो बार या तीन बार, टोटल तीन घंटे का ध्यान आप बैठने की कोशिश करें। ध्यान से मिलता जुलता योग निद्रा का अभ्यास है। अगर आपको ध्यान ना लगे कभी तो आप योग निद्रा का अभ्यास भी साथ में कर सकते हैं। योग निद्रा में हम अपने शरीर के एक एक हिस्से को रिलैक्स करते हैं, तो अगर हमें रिलैक्सेशन का आर्ट आ गया तो हमारे लिए meditation इजी हो जाएगा। वैसे मुख्य रूप से meditation है, क्योंकि meditation में हमारी सुषुम्ना नाड़ी में ऊर्जा, कॉस्मिक एनर्जी, हमारे चक्रों में कॉस्मिक एनर्जी उतरती है, तो हीलिंग होने लगती है।
लेकिन रिलैक्सेशन भी जरूरी है। ध्यान में अगर हम बीच में बैठे तो बीच में हमें हाथ पैर नहीं हिलाना चाहिए। अगर बीच में हमारा हाथ पैर हिलता है, हमें अब अपने बॉडी को एडजस्ट करना पड़ता है, तो हमारे शरीर में रिलैक्सेशन अभी नहीं है। तो कई सारी बारीकियां हैं। ध्यान, कल्पना का प्रयोग, ऑर्गन को मुस्कुराता हुआ भी देख सकते हैं। इसके अलावा हम इसके एक्यूप्रेशर पॉइंट पर भी काम कर सक करने करें। हम किडनी के अगर एक्यूप्रेशर पॉइंट पर हम जाएं, हमारे हाथ में L U five acupressure point भी किडनी से जुड़ा हुआ होता है, लंग फाइव। एक एक एक्यूप्रेशर पॉइंट दर्जनों बीमारियों में काम आता है और बहुत बार दर्जनों बीमारियों के लिए अलग-अलग पॉइंट भी हो सकते हैं। यहाँ पर हम समझ लें, हमारी कलाई पर, हमारे हाथ, हाथ में जहाँ पर कोहनी मूर्ति है उस जगह पे ये एल यू फाइव अंगूठे की लाइन की तरफ है। इस पॉइंट को मसाज करें। मसाज करने पर दर्द होगा। माइल्ड पेन, मध्यम ताकत से दबाव कर देने से माइल्ड पेन, मॉडरेट पेन, थोड़ा दर्द बर्दाश्त करना चाहिए, बहुत ज़्यादा दर्द भी ना हो। और इसको दोनों हाथ में मसाज करें। इस जगह पर नीला रंग या काला रंग लगा सकते हैं, कलर थेरेपी। और यहाँ पर सीड का प्रयोग किया जा सकता है। मटर का दाना इस एल यू फाइव पर अगर पेस्ट कर दें तो वो भी हीलिंग में, एल यू फाइव की हीलिंग में हेल्पफुल होगा। एल यू फाइव हमारी किडनी से जुड़ा हुआ है। इसके अलावा हमारे पैर में के वन एक्यूप्रेशर पॉइंट है, तलवे में के वन एक्यूप्रेशर पॉइंट को दबाएं। इससे किडनी, किडनी की नाड़ी में सत्ताईस एक्यूप्रेशर पॉइंट है। इन सत्ताईस एक्यूप्रेशर पॉइंट में किसी को भी हम करें फायदा होगा। जितना अधिक पे करें उतना अच्छा है। तो के वन पर तल, पैर के तलवे में के वन है तो के वन को दबाना आसान है, तो के वन को दबाएं। दोनों पैर में जब दबाएंगे तो भले आप कह रहे हैं कि दोनों दोनों किडनी फेल है, लेकिन फिर भी आप पाएंगे कि दोनों में सेम दर्द नहीं होगा। जिसमें दर्द अधिक है उसमें समय आपको अधिक देना है और दोनों पे करें। एक्यूप्रेशर के अलावा हमें माइंडसेट पर काम करना है। हमारे, हमारे प्राणमय कोश से गहरे में तो मनोमय कोश है, हमारा सबकॉन्शियस माइंड है, अवचेतन मन। अगर जिस जब भी कभी हमारे शरीर में कोई तकलीफ शुरू हुई, जो भी दो साल, चार साल, पाँच साल, दस साल पहले तकलीफ शुरू हुई, हुई होगी, जिस समय तकलीफ शुरू हुई उस समय लाइफ में क्या हुआ, क्या ऐसा कोई इवेंट है जो लाइफ में कोई ट्रॉमा बन गया, कोई शिफ्ट आया लाइफ में। तो अगर हम जिंदगी में चिंतन मनन करते हैं तो हम अपने सबकॉन्शियस माइंड पर काम कर सकते हैं, अपने इमोशन और थॉट्स को, भावना और विचार को बदल सकते हैं। तो हमें चिंतन मनन करने की जरूरत है ध्यान के साथ साथ।
जो इमोशंस हैं, एंजाइटी, फियर, एंगर, इन सभी इमोशंस में किडनी का कनेक्शन फियर से होता है। तो अपने फियर इमोशन पे काम करना है। क्या लाइफ में इनसिक्योरिटी है, क्या डर सताता है? डर का एंटीडॉट है फेथ, भरोसा, अपने ध्यान पर और आध्यात्मिक शक्ति पर भरोसा। तो केवन एक्यूप्रेशर पॉइंट जो तलवे में अभी हमने देखा था, उस केवन एक्यूप्रेशर पॉइंट को दबाते हुए अफर्मेशन हम किया करें, डिवाइन हेल्प्स मी, भगवान की शक्ति मुझे हेल्प कर रही है, मेरा ध्यान मुझे मदद कर रहा है। ध्यान की शक्ति और आध्यात्मिक शक्ति का उपयोग हम अपने भीतर के फेथ को बढ़ाने पर करें, अपने विल पावर को बढ़ाने पर करें। तो जब हम एक्यूप्रेशर करते हुए अफर्मेशन करते हैं तो ये बहुत पावरफुल हो जाता है। तो दोनों को कंबाइन करना सीखें। बिल्कुल शुरुआत में हमको एक विद्या को सीखने में ही समय लग जाता है, लेकिन अगर हम गौर से समझें, सीखें तो हम पूरा फायदा उठा सकते हैं। और भी बहुत सारी बातें हैं, इनका अभ्यास करते रहिए। जब एक, एक, जब इतनी बातें आप जब सीख जाएं तो उसके बाद फिर से आप इन सवालों को लेकर आएं तो आपको और भी बातें बताई जाएंगी। एक ही टॉपिक में हम बहुत डीप में जा सकते हैं, गहराई का अंत नहीं है। धैर्यपूर्वक हमें सीखना है, जितना पता चला है उसको प्रैक्टिस करना है। जितना प्रैक्टिस कर रहे हैं वो जब रेगुलर हो जाता है तो हमें उसके और गहराई में जानने के लिए तैयार रहना है। हमेशा याद रखें, हमारे भीतर पांच कोश हैं। पांचों कोश पर क्या मैं काम कर रहा हूं, कर रही हूं, हमेशा सोचें। अगर हम पूरे पांचों कोशों पर काम कर रहे हैं तो फिर हम पूरी तरह से स्पिरिचुअल हो गए हैं। हमें समझना होगा हम जो जो कर, जो अपना रहे हैं इसमें से कौन सी टेक्निक, कौन सी विधि का प्रयोग का प्रभाव कौन से शरीर पर पड़ता है। ध्यान का प्रभाव पहले मनोमय कोश पर पड़ता है, प्राणमय कोश पर पड़ता है और सभी में पड़ता है। सभी एनर्जी हीलिंग, स्पिरिचुअल हीलिंग में जो ध्यान है वो सबसे मुख्य पावरफुल है। तो ध्यान पे हमें ज़्यादा हमें समय देना चाहिए, ज़्यादा हमें उसको सीरियसली लेना चाहिए। और ध्यान के अलावा हम एनर्जी हीलिंग की बात कर रहे हैं, अफर्मेशन की बात कर रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर हैं। धैर्यपूर्वक समझें, करें और आपको ये फ़ायदा होगा। जो मैं आपको थ्री डी में विजुलाइज करने के लिए कह रहा हूँ ध्यान के अंत में, तो हम थोड़ा सा प्रैक्टिकल समझ लेते हैं, कर, कर दे, मैं आपको करा देता हूँ ध्यान से, से जुड़ी हुई प्रैक्टिकल, और इसको अगर हम ठीक से समझ कर करें तो हमें ये जरूर फायदा करेगा।
ध्यान के मीनिंग को भी हम समझ के रखें। ध्यान जो है वो मुख्यतः मन को शून्य करना है। एनर्जी के पर हम चाहते हैं एनर्जी हमारे पास आए, एनर्जी आएगी तो हीलिंग होगी। ऐसा थोड़ा सा शुरुआत में हम बात, बहुत लोग इस बात को जानने लगते हैं। एनर्जी तब आती है जब शून्यता होती है, तो ऊर्जा बहने लग जाएगी अगर मन शून्य हो जाएगा तो। तो शून्य होने पर हमें फोकस ज़्यादा करना है, हमें अपनी पात्रता बढ़ानी है, अपनी कैपेसिटी बिल्डअप करनी है। कैपेसिटी बिल्डअप हो जाए तो एनर्जी आएगी। तो पाँच मिनट के लिए हम इस हीलिंग meditation को थोड़ा सा समझ लें फिर से। दोनों हाथ मिलाकर आराम से बैठे, आंखें बंद। आंखों को बंद करने के बाद अपने पूरे शरीर को शिथिल छोड़ दें। शरीर को शिथिल रिलैक्स करें, पैरों को रिलैक्स करें, हाथों को रिलैक्स करें, अपने कंधों को रिलैक्स करें। पूरा शरीर बिल्कुल कंफर्टेबल और लूज। सांसों पर ध्यान, अंदर आते हुए श्वास एवं बाहर जाते हुए श्वास को फील करें। सांसें अंदर आती हैं, देखें किस प्रकार वो अंदर आ रही है। जब श्वास बाहर जाती है तो महसूस करें किस प्रकार वो श्वास बाहर जा रही है। सांसों को महसूस करते जाएं, अपने मन को शांत और शून्य होने दें।
Relax relax relax. Feel करें सांसों को और अपने मन को शून्य करते जाएं। अपने शांत होते मन को देखें, महसूस करें। धैर्यपूर्वक, प्रेमपूर्वक, होशपूर्वक सांसों पर ध्यान। ध्यान हम करते नहीं, ध्यान होता है। अपने भीतर से कर्ता भाव छोड़ें। जो भी हम कर सकते हैं वो हम जो छोड़ दें तो जो दिव्यता है वो अपने आप हमारे भीतर अपना काम करने लगती है। धैर्यपूर्वक सांसों को महसूस करते जाएं। ध्यान का अभ्यास समझने के लिए, सीखने के लिए प्रॉपर आपको जितनी उम्र है उतने मिनट एक सिटिंग में बैठना है। ऐसा दिन में तीन घंटे के लिए हो। जब हमारी तकलीफ ज़्यादा बड़ी है, जब दोनों किडनी काम नहीं कर रही, फिर तो आपको दिन में तीन घंटे के लिए आंख बंद करना चाहिए।
आंखें बंद, सांसों पर ध्यान, दो तीन मिनट और। ध्यान जब समाप्त करने का क्षण आ गया हो, उस समय आप अपना अटेंशन अपनी किडनी पर ले जाएं। जहां भी जिनको जहां भी आपको हीलिंग चाहिए, जहां भी हीलिंग की जरूरत है, अपने मानसिक ध्यान को, मेंटल अटेंशन को उस एरिया में ले जाएं। किडनी की बात है, दोनों किडनी के एरिया में ले जाएं और वहां पर किडनी को मुस्कुराता हुआ देखें। दोनों किडनी मुस्कुरा रही है। साथ ही साथ दोनों किडनी को ब्लू व्हाइट लाइट में, नीले श्वेत प्रकाश में भी देखें।
अपनी किडनी को या जिस भी ऑर्गन की हीलिंग आप चाहते हैं उसको मुस्कुराता हुआ देखें। मुस्कुराता हुआ व्यक्ति बीमार नहीं पड़ता। अगर आप अपनी किडनी को मुस्कुराता हुआ देख सकते हैं तो किडनी हील होना शुरू हो जाएगा। अपनी किडनी को ब्लू व्हाइट लाइट में देखें, गोल्डन लाइट में भी देख सकते हैं। बेसिकली लाइट में देखने से उस एरिया में एनर्जी बढ़ने लग जाती है। कलर कम महत्वपूर्ण है, आप उसे मन की आंखों से देख रहे हैं वो अधिक महत्वपूर्ण है। आपकी एनर्जी वहां पर कंसंट्रेट होने लग जाएगी। अपनी किडनी को आप प्रेम दें। लास्ट वन मिनट मुस्कुराता हुआ देखते जाएं किडनी को।
जिनको कोई समस्या नहीं है वो भी अगर मुस्कुराता हुआ देखें तो वो स्वास्थ्य को बेहतर करेगा, ऊर्जावान, प्राणवान बनाएगा। अपने इंटरनल ऑर्गन्स को मुस्कुराता देखें तो इससे किसी को कोई नुकसान नहीं है। लास्ट ट्वेंटी सेकेंड, किडनी को मुस्कुराता हुआ देखें। धीरे धीरे अब हम बाहर आएंगे। आहिस्ते आहिस्ते अपने हाथों को अपनी आंखों पर रखें और हम आहिस्ते आहिस्ते आंखें अपनी खोल लें। ध्यान से जब बाहर आ जाते हैं उसके बाद अपने हाथों को हम फिजिकली किडनी पे टच कर सकते हैं या जहां भी हीलिंग की जरूरत है वहां टच कर सकते हैं। सेल्फ हीलिंग कर सकते हैं, हम अपने अपने ऊपर कर सकते हैं, हम किसी फैमिली मेम्बर के ऊपर कर सकते हैं। खुद से अपने ऊपर करें तो वो ज़्यादा इफेक्टिव है, ज़्यादा लॉन्ग टर्म के लिए बेहतर है। आप आत्मनिर्भर हो रहे हैं। जब गहरा मामला है, क्रोनिक मामला है, तकलीफ ज़्यादा है, तो फिर परिवार का भी सदस्य, परिवार के सदस्यों के सदस्य का हेल्प भी ले सकते हैं। तो यह कुछ बातें थी हीलिंग की, और भी बहुत सारी बातें हैं, देखेंगे आगे। अब चलते हैं अगले सवाल पर। अर्थराइटिस को हम यहाँ समझते हुए करेंगे। अर्थराइटिस यानी कि ज्वाइंट में पेन, जोड़ों का दर्द। अब उसमें अलग-अलग वैरायटी होती है। मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से उसमें जो फाइंडिंग होती है अंदर, उसका रीज़न क्या है, ऑटो इम्यून है कि साइटोकाइनिन बढ़ा है, उसके बेसिस पर अलग-अलग डिवीजन है। लेकिन जब हम एनर्जी मेडिसिन में जब हम नाड़ियों और चक्रों पर काम करते हैं तो यहाँ पर कोई डिफरेंस, कोई अंतर नहीं है, दोनों के लिए हम एक जैसा ही काम करेंगे। तो यहाँ पर बात हमें समझना है कि हमें ऊर्जा विज्ञान को, अगर हमने स्पिरिचुअल रियलिटी वीडियो देखी हो तो जब हम ध्यान में बैठते हैं तो हमारे अंदर ऊर्जा उतरती है। तो सबसे बेसिक हमें इस कंसेप्ट को समझने की ज़रूरत है कि हमारे भीतर हम ऊर्जा के बने हैं। हमारा, हमारे हाथ पैर हैं, हमारे शरीर के हैं, लेकिन शरीर से ज़्यादा हम ऊर्जा हैं।
उस ऊर्जा को हमें बढ़ाना है और उसके लिए ध्यान सबसे सशक्त माध्यम है। ध्यान के अलावा भी और भी छोटे मोटे दूसरे तरीके होते हैं, लेकिन ध्यान जो आसानी से आप कर सकें, बिना किसी खर्चे के कर सकें, घर बैठे कर सकें, उसमें ध्यान सबसे इजी है। ध्यान के बाद हम पिरामिड का प्रयोग कर सकते हैं। अपने पिरामिड के नीचे हम ध्यान में बैठ सकते हैं। वो पिरामिड जो है ऊर्जा को कई गुना बढ़ा देता है। हम प्राकृतिक वातावरण में ध्यान में बैठे, पेड़ पौधों के पास, तो जो पेड़ के पास बहुत सारी प्राण ऊर्जा होती है, तो वो स्वतः हमारे प्राणमय कोष को स्वस्थ बनाएगी। तो मुख्य रूप से तो ध्यान एनर्जी के लेवल पे काम करता है और बाकी वो मनोमय कोष के लेवल पे भी काम करता है। मनोमय कोष यानी कि मन, जो हमारे पास मन है, मन के अंदर जो इमोशन और थॉट पैटर्न है, बिलीफ, सोच, विचार व्यवस्था, उसके लेवल पर गड़बड़ी है तभी फिजिकल लेवल पर गड़बड़ी आई है। All disease, hundred percent disease are psychosomatic. गड़बड़ी मन में है और तकलीफ शरीर को पे आ रहा है। तो अगर हम मन के लेवल पे काम कर सकते हैं तो हम अपने आप को हील कर सकते हैं। तो हमें अपने इमोशन के प्रति, अपने विचारों के प्रति सजग होना पड़ेगा। मेरे, मैं कितना सकारात्मक सोचती हूँ, मैं कितना नकारात्मक सोचती हूँ, ये अलर्ट होना होगा। पॉजिटिविटी पॉजिटिविटी को बढ़ाना है और निगेटिविटी को अपने भीतर कम करते जाना है। जितना ध्यान में हम बैठेंगे ये हमारी निगेटिविटी कम होती है। उसके अलावा हम अफर्मेशन का प्रयोग करें। सकारात्मक वाक्यों को प्रेजेंट टेंस में जब हम बोलते हैं तो वो हमारे अवचेतन मन का हिस्सा बन जाता है। तो अफर्मेशन कई सारे हैं। जनरल अफर्मेशन है ऑल इज वेल, मेरे जीवन में जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, अच्छे के लिए हो रहा है। भगवत गीता का सार अगर कभी आपने पढ़ा हो तो उसमें बात आती है जो हुआ अच्छा हुआ, जो हो रहा है अच्छा हो रहा है और जो होगा वो अच्छा ही होगा। अगर हम इस तीन सेंटेंस को ध्यान में रखते हैं, जो हुआ अच्छा हुआ, जो हो रहा है अच्छा हो रहा है और जो होगा अच्छा ही होगा, इन तीनों को बार बार बोलते रहें, बार बार सोचते रहें और इन तीनों में भी जो बीच वाला है वो सबसे अधिक अच्छा है। जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, अच्छे के लिए हो रहा है। ये बिगर पिक्चर ऑफ लाइफ में, डिवाइन यूनिवर्स में अगर हम ठीक से देखना समझ सकें तो हर एक चीज हमारी आत्मा को आगे बढ़ने में मदद ही करती है। लेकिन हमारा निगेटिव थिंकिंग माइंड जो है वो वो जज करता है ये ठीक नहीं है और वो ठीक नहीं है। अगर हम डिवाइन पर फेथ कर सकें, स्वीकार करें पहले, जो हो रहा है वो अच्छा हो रहा है। हाँ, सीखना है, इंप्रूव करना है, वो बात सेकेंडरी है, लेकिन अभी तक जो हो रहा है आपके कर्मों के हिसाब से, आपके बिलीफ सिस्टम के हिसाब से वो अच्छा हो रहा है। तो ये all is well, everything is fine and perfect. जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, अच्छे के लिए हो रहा है। ये अफर्मेशन हर जगह आता है, हर जगह ये काम का है। तो अर्थराइटिस के लिए हम अपने पैर में L V three acupressure point पर काम करें। दो पॉइंट हम, हम समझ लें अर्थराइटिस के लिए, रूमेटॉइड अर्थराइटिस हो या ऑटो इम्यून। एक पॉइंट है हमारे हाथ में एल आई टेन और दूसरा पॉइंट है हमारे पैर में एल वी थ्री। पहले एल वी थ्री को समझते हैं। एल वी थ्री को हमें टोन करना है। टोन करने के लिए हमें उसको मसाज करना है, दबाना है, छोड़ना है, दबाना है, छोड़ना है। एक्यूप्रेशर में दो चीज़ें आती हैं, टोन करना और सेडेट करना। तो अगर टोन करते हैं एल वी थ्री को तो हमारे शरीर में हर एक ज्वाइंट के लेवल पर ऊर्जा बढ़ती है। जो ज्वाइंट्स हैं वो लीवर से जुड़े होते हैं, तो अगर लीवर की ऊर्जा बढ़ जाए तो ज्वाइंट्स हमारे हेल्दी होने लग जाएंगे। तो कोई भी ज्वाइंट का पेन हो, कोई भी अर्थराइटिस हो, हम एल वी थ्री पर मसाज कर सकते हैं। इसको दो दो मिनट के लिए दिन में तीन से पाँच बार दबा सकते हैं और साथ में यहाँ पे हम कलर थेरेपी कर सकते हैं। L V three acupressure point जो है, जो लीवर की जो ऊर्जा है वो हरे रंग से कनेक्टेड है, जुड़ी हुई है। तो अगर हम एल वी थ्री पर ग्रीन कलर लगाएं तो ये हमारे ज्वाइंट के लिए अच्छा है। एल वी थ्री को मसाज करें। जो अफर्मेशन हमने सीखा है, ऑल इज वेल, जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, अच्छे के लिए हो रहा है। मैं जीवन में आगे बढ़ रही हूं। जीवन में विकास ही जीवन का नियम है, हमेशा हम आगे बढ़ते हैं। खुशी खुशी बढ़ें या हम कष्ट भोगते हुए बढ़ें, लेकिन आगे तो बढ़ ही रहे हैं। अगर हम खुशी खुशी आगे बढ़ते हैं तो हम ज़्यादा आगे बढ़ते हैं। जीवन को ग्रेसफुली हम स्वीकार करें, ग्रैटिट्यूड रखें। एल वी थ्री के बाद दूसरा पॉइंट जो अर्थराइटिस में हमें समझना है वो है L I ten, large intestine meridian का दसवां पॉइंट। तो अपने हाथ को हम मोड़ लें नाइन्टी डिग्री पर, फिर अपने हाथ अंगूठे के बगल वाली उंगली इंडेक्स फिंगर के सीध में हम जाएंगे एल्बो से दो अंगुल पहले, एल्बो कोहनी से दो अंगुल पहले ये L I ten acupressure point है, लार्ज इंटेस्टाइन मेरिडियन का दसवां पॉइंट। इसे हमें सिडेट करना है। सिडेट करने का मतलब है कि उसे दबाना है और लगातार दबाव दिए हुए हमें लगभग एक मिनट या डेढ़ मिनट रखना है। तो सिडेट करने से यहाँ की जो ची है, यहाँ पर यांग ची होती है, इन और यांग, ब्लैक एंड व्हाइट, दो तरह की ऊर्जा होती है हमारे भीतर। यांग ची को कम करना है।
यांग ची कम होगी, इन्फ्लामेशन कम होगा, दर्द में राहत मिलेगी। अर्थराइटिस में जो लास्ट में आइटिस है वो इन्फ्लामेशन को बताता है। इन्फ्लामेशन को कम करने के लिए L I ten, L I eleven, इसी मेरिडियन में जो कोहनी पर जो पॉइंट है वो एल आई इलेवन है, दो अंगुल आगे उससे पॉइंट एल आई टेन है। एल आई टेन को दबाने से आपको यहाँ पर दर्द जरूर मिलेगा। अगर, अगर बॉडी में इन्फ्लामेशन है, शरीर में कहीं भी सूजन है, जोड़ों में सूजन है या कहीं भी सूजन है, तो इस एल आई टेन को दबाने से दर्द मिलेगा। तो कंफर्म हो जाना है। और ये एक कॉमन कंडीशन है इन्फ्लामेशन का होना। अर्थराइटिस में हम एल आई टेन पर काम कर रहे हैं, लेकिन इन्फ्लामेशन, शरीर में कोई सूजन का होना, बहुत सारी बीमारियां अननेसेसरी इन्फ्लामेशन की वजह से आती है। तो एल आई टेन पॉइंट भी बहुत जगह पे काम आएगा, देखेंगे आगे, याद करके रखें, ये बहुत काम का पॉइंट है। L I eleven, L I ten, या सिर्फ एक पॉइंट अभी पहले सीखिए, एल आई टेन, उसको हम सेडेट करें, लगातार दबाव दे के रखें। कितनी देर? एक मिनट से डेढ़ मिनट। दिन में कितनी बार? पांच बार। तीन बार भी आप कर सकते हैं। धीरे धीरे आप अभ्यास को बढ़ाकर पांच बार करेंगे। Liver three L I ten acupressure point कर रहे हैं, साथ में आपके जीवन में दो बार ध्यान का अभ्यास होना चाहिए, जितने उम्र है उतने मिनट। तो हमारे भीतर जो हमारे चक्र हैं वो संतुलित होते जाएंगे। चक्रों को संतुलित करने के लिए हमें कोई अलग से meditation नहीं करना, जो सांसों पर हम ध्यान लगा रहे हैं तो ऊर्जा आप आएगी और अपने आप जहां पर जरूरत है वहां पर जाएगी और संतुलित हो जाएगी। तो अगर हम इसका प्रयोग ठीक से करते हैं तो हम अपने जीवन में अर्थराइटिस से फ्री हो सकते हैं। कोई बीमारी में ठीक नहीं हो सकती, ये कंसेप्ट अपने मन से निकाल दें। हर बीमारी का इलाज ध्यान के माध्यम से, एनर्जी नाड़ियों पर काम करने के माध्यम से संभव है। सीखना है और उसका प्रयोग रेगुलर करना है। तुरंत दो दिन में, चार दिन में हम रिजल्ट की उम्मीद ना करें। रेगुलर अगर हम करते जाएंगे, दो हफ्ते, तीन हफ्ते, एक महीने, तो हमें फ़ायदा मिलेगा। और कोई खर्च नहीं है, आपको बस याद से करना है। नियम से नियम बना लें, उसको करें। धीरे धीरे आप किसी भी स्टेज में कोई भी बीमारी हो वो ठीक हो सकती है। एनर्जी मेडिसिन में, स्पिरिचुअल मेडिसिन में कोई भी बीमारी लाइलाज नहीं है, हर बीमारी का इलाज है। बस आपको समझना है और करना है। चलते हैं अब अगले सवाल पर। रेणु जी,
ध्यान के दौरान नेगेटिव इमेज दिखाई देती है और खाना खाने के कितने देर बाद ध्यान का अभ्यास किया जा सकता है?
हमारे जीवन में अगर भोजन करने का तरीका सही हो तो हमेशा हमें अपनी भूख से थोड़ा सा कम खाना चाहिए। अगर भोजन करने के बाद नींद आती है तो इसका मतलब है कि हमने ज़रूरत से अधिक भोजन किया है। दुनिया में बहुत लोग, ज़्यादातर लोग ज़रूरत से ज़्यादा भोजन कर रहे हैं, इसीलिए ओबेसिटी एक कॉमन बीमारी है। अपने मन से, अपने लाइफ से ये जो आदत है ज़रूरत से ज़्यादा भोजन करने की, उसे हम कम करें। भूख से थोड़ा सा कम खाएं, थोड़ा भूखा रखें अपने आप को। दुनिया में कम खाने से बीमार कोई नहीं पड़ता, ज़्यादा खाने से बीमार पड़ते हैं। हमारा भोजन सात्विक हो, संतुलित हो। अगर आपका भोजन सात्विक है, संतुलित है, जितनी भूख है उससे आप थोड़ा सा कम खाते हैं, अगर अगर राइट भोजन है, सही भोजन है, तो आप भोजन और ध्यान का कोई फर्क नहीं पड़ता, आप कभी भी ध्यान में बैठ सकते हैं। हाँ, अगर आपको ज़्यादा ओवर ईटिंग की आदत है, ध्यान के बाद नींद आती है, तो भोजन के बाद नींद आती है, तो आप ध्यान में कैसे बैठेंगे? फिर तो नींद आ जाएगी। ध्यान में तो होश है, जागरूकता है। अपनी नींद नहीं आए तभी ध्यान हो पाएगा। नींद आ रही है तो हम सो जाएंगे। तो भोजन से कोई डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है ध्यान का, कभी भी हम ध्यान में बैठ सकते हैं। ध्यान हमारे दिनचर्या के का एक ऐसा हिस्सा बन जाए जो हम कभी भी कहीं भी कर लें। अगर इस तरह से हम ध्यान को लेंगे तो हमारे जीवन में ध्यान बढ़ सकता है। 24 घंटे में हम 2 घंटे 3 घंटे ध्यान में बैठ सकते हैं। और जो पहला सवाल है आपका, ध्यान में निगेटिव नजर आता है, ये आपको कैसे पता ये निगेटिव है? दुनिया में निगेटिव कुछ नहीं होता। जो अंधेरा हम बोलते हैं वो भी प्रकाश का अभाव है। अगर कहीं पे लाइट नहीं है तो वहां पे डार्क है। डार्क डार्कनेस निगेटिव नहीं है, डार्कनेस बस लाइट का अभाव है। तो ये निगेटिव नजर आता है। अगर आप कभी बैठे हो और अचानक से कोई आपका जान पहचान का व्यक्ति भी आ जाए तो उससे भी कभी-कभी लोग डर जाते हैं। तो हमारे डरना हमारी एक कमजोरी है, हमारा एक स्वाधिष्ठान चक्र, नीचे से जो दूसरा चक्र है स्वाधिष्ठान चक्र, जो ऑरेंज कलर का होता है दोनों किडनी के बीच के रीजन में, उसका वीकनेस है डर। अपने जीवन में कोई डर ना रखें। ध्यान में कभी कुछ गलत होता नहीं है। 99.99% केस में ध्यान में कभी कुछ होता नहीं है।
आप भरोसा रखें डिवाइन पर और अपना ध्यान रेगुलर रूप से करते रहें। कोई कुछ दिखता है उसको इग्नोर करें, और कोई भी हो सबको ध्यान करना चाहिए। आप उनको ऐसा बोल दें कि आप भी ध्यान करें। अगर कोई आपको दिखता है, कोई नॉन फिजिकल स्पिरिट, तो आप उनको बोल सकते हैं आप भी ध्यान करो। ध्यान की, ध्यान शब्द के सिर्फ जिक्र से जो बहुत सारी चीजें हट जाती हैं, ठीक हो जाती है। और आप अगर जिन भी गुरु को आप मानते हैं, संत को मानते हैं, आप उनको याद कर सकते हैं, तो उसकी दिव्यता से, उसकी सका दिव्य ऊर्जा से भी हम प्रोटेक्टेड हो जाते हैं। आप किसी संत का चित्र अपने पास रख सकते हैं तो उससे उसका भी प्रभाव पड़ता है। विश्वास, फेथ, श्रद्धा हो तो इन सभी चीज़ों को बहुत आसानी से टैकल किया जा सकता है। डरने की बात नहीं है। ध्यान आप करते रहें। ध्यान, सिर्फ ध्यान करने मात्र से दिव्य शक्ति हमारे साथ हो जाती हैं। आप नहीं भी याद करते हैं तो भी वो आपके साथ रहती है। और थोड़ा याद कर लें किसी भी संत को, जिस भी संत पर श्रद्धा है उनको थोड़ा याद कर लें, उनको थोड़ा प्रणाम कर लें और उसके बाद ध्यान में बैठे। आप बिल्कुल सुरक्षित हैं, घबराइए नहीं, ध्यान में बैठिए।
पचास वर्षीय नीलम जी जिनको यूरिन इंफेक्शन के साथ में ब्रोंकाइटिस की समस्या है, और चौवन वर्षीय सुरेश जी जिनको पेशाब में बूंद बूंद करके आने की समस्या है।
यूरिन इंफेक्शन और बूंद बूंद यानी कि प्रोस्टेट की समस्या दोनों अलग अलग समस्या है। हाँ, दोनों ही पेशाब की ही समस्या है, ठीक बात है। तो जो बूंद बूंद आने की समस्या है उसका हम समझ लें, प्रोस्टेट की गड़बड़ी से ही यह दिक्कत होती है। भले अल्ट्रासाउंड पे रिपोर्ट कुछ भी हो, कितनी बार अल्ट्रासाउंड पे रिपोर्ट नॉर्मल होती है तो भी तकलीफ तो जारी ही रहती है। और मेडिकल सिस्टम में ऐसा है कि बहुत सारी चीज़ों का कारण नहीं होता, बस बोलते हैं कि हाँ है, कुछ कर नहीं सकते। मैंने ऐसे ही पेशेंट देखे हैं, प्रोस्टेट का ऑपरेशन हो जाने के बाद भी जो प्रोस्टेट वाली समस्या है, पेशाब की फ्रीक्वेंसी का या बूंद बूंद आने का, वो तकलीफ होती रहती है। तो हम इस बात को समझते हुए हम ऊर्जा विज्ञान से, अध्यात्म विज्ञान से अपनी सेल्फ हीलिंग पर ज़्यादा फोकस करें। सर्जरी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सर्जरी के चक्कर में आप बहुत बार हम अपना नुकसान कर बैठते हैं और कितनी बार फायदा नहीं होता।
अगर कोई डॉक्टर इस प्रोग्राम को देख रहे हो तो उनको मेरी बात से तकलीफ हो सकती है। तो यहाँ पर मैं एक पुस्तक का जिक्र करना चाहूँगा। ऑस्ट्रेलिया के एक सर्जन हैं डॉक्टर इयान हैरिस, वो प्रोफेसर भी हैं University of North South Wales Sydney में सर्जरी के। वो सर्जन हैं, वो सर्जरी करते हैं, लेकिन वो इथिकल कमेटी के भी थोड़े इथिक्स के पर्सन हैं वो। तो उन्होंने पाया है कि दुनिया में बहुत सारी सर्जरी जो हो रही है, बहुत सारी सर्जरी का के पीछे बहुत स्ट्रॉन्ग एविडेंस नहीं है। कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस जब करें किया जाए कि किसी सर्जरी को करने में कितना खर्च आता है, हमारी लाइफ कितनी इफेक्ट होती है, प्रोडक्टिव लाइफ, और उसे कितना फ़ायदा होता है, तो वो कहते हैं बहुत सारी सर्जरी ऐसी है जो अगर ठीक से हम एनालिसिस की जाए तो बंद हो जाएगी, उसका फ़ायदा क्लियर कट नहीं है, लेकिन फिर भी एक परंपरा के अनुसार बस हम सर्जरी किए जा रहे हैं। उनकी इस उनकी इस पुस्तक का नाम है सर्जरी द अल्टीमेट प्लेसिबो। एक सर्जन क्वेश्चन उठा रहा है कि दुनिया में जितनी सर्जरी हो रही है क्या करने की जरूरत है? लेकिन ये बहुत मुश्किल बात है कि हम क्वेश्चन, एक आम आदमी तो जब समस्या से परेशान रहता है तो वो जब प्रॉब्लम जब ज़्यादा हो जाए तो कैसे वो क्वेश्चन करे, वो तो तकलीफ से छुटकारा चाहता है। हम थोड़ा समझदार बने, ऊर्जा विज्ञान से अपने आप को ठीक करना सीखें। तो प्रोस्टेट के लिए कई सारे पॉइंट हैं। केवन एक्यूप्रेशर पॉइंट एक अच्छा पॉइंट है, उसको हम थोड़ा करें। जो बूंद बूंद आने की समस्या है वो उसमें राहत मिलेगा। दोनों पैर में दबा के देखें, जिसमें अधिक दर्द हो उसको दबाएं। और जो इन्फेक्शन की बात बताई है, जो इन्फेक्शन होता है हमारे शरीर में, ज़्यादातर इन्फेक्शन जो होते हैं वो डर की वजह से होता है। कैसा डर? मेरे ऊपर मेरे लाइफ में कुछ गड़बड़ हो सकता है। जब आपके भीतर अगर डर है तो डर मेरे ऊपर लाइफ में किस कुछ गड़बड़ होगा, तो वही डर micro bacteria pathogen micro organism के लेवल पे होता है और इन्फेक्शन हो जाता है। अपने भीतर से डर को हमें निकालना है। डर को अगर हम जीत लें तो इन्फेक्शन हमें होना बंद हो जाएगा या कम हो जाएगा। हर तरह की इन्फेक्शन के लिए डर एक फैक्टर है। हेल्थ मल्टीफैक्टोरियल होता है, कई सारे कारण होते हैं, लेकिन डर भी एक कारण है। तो आप अपने जीवन में चिंतन मनन करते हुए यह देखें कि लाइफ, ज़िंदगी में आपको किस चीज़ से डर लगता है, क्या उस डर को आप कम कर सकते हैं?
ओशो कहते हैं डर को कम करने का सबसे अच्छा आसान तरीका है डर को फेस करना। अगर जिस चीज़ से आपको डर लगता है वो अगर आप वो करने जाएंगे, करके देखेंगे, तो आप पाएंगे कि डरने की जरूरत तो थी ही नहीं। हम ऐसे भी देखें, ध्यान करते हुए हमें अपने प्रकाश का, हमें हमारे आत्मा होने का अनुभव होता है। जो लाइट है, जो आत्मा है, जो शाश्वत है, आत्मा शाश्वत है, इसका ना कोई अंत है ना कोई शुरुआत है। जो शाश्वत है, जो लाइट है, उसको किस चीज से डरने की जरूरत है? हम मन के तल पे जी रहे हैं तो हमको भीतर अलग-अलग चीजों का डर आता है। हाइट का डर होता है, चोरी का डर होता है, भविष्य का डर होता है। अपने भीतर डर को समझना है, डर को जीतना है। जिस चीज से डर लगता है आप उसी चीज को थोड़ा-थोड़ा करके देखिए। आपके आसपास ऐसे लोगों को ढूंढिए जो निडर हैं, जिनको डर नहीं लगता, उन लोगों के साथ अधिक संगति में रहिए। जैसे संगति में हम रहते हैं हमारे भीतर वैसे गुण आने लग जाते हैं। तो हमें डर पर काम करना सीखना है। और एक्यूप्रेशर पॉइंट की बात करें तो हमारे सुजोक का पॉइंट इसमें मैं पहले आपको बताता हूं। हमारे हाथ में मिडिल फिंगर और रिंग फिंगर, ये दोनों पैर से जुड़े हुए हैं। तो पैर से ऊपर गए, जब पेट आया तो वहां पे लोअर एब्डोमेन पेरिनियम का रीजन हुआ वो। तो अपने हाथ में मिडिल फिंगर और रिंग फिंगर से ऊपर के इस हिस्से में हम यहाँ पर काला रंग लगाएं। दोनों हाथ में बारी बारी से लगाना है। और ये काला रंग जो है हमें लगभग छः घंटे के लिए रखना चाहिए। अगर छः घंटे से पहले अगर किसी कारण से अगर हाथ धोना पड़ जाए तो हम ड्राई हाथों को सूखने के बाद वहां पर काला रंग फिर से लगा लें। दोनों हाथ में आपको काला रंग लगाना है और इसके पीछे जो दोनों फिंगर के बीच का स्पेस आएगा, फिंगर वेब, वहां पर भी हम काला रंग लगाएं। काला रंग अवेलेबल ना हो तो नीला रंग से भी हम काम चला सकते हैं। नीला रंग, काला रंग जो है वो यांग को कम करता है, यांग ची। दो तरह की ऊर्जा है, ब्लैक एंड व्हाइट, यांग और इन। इन्फेक्शन जो है वो यांग का एक्सेस है, तो यांग कम होगा तो इन्फेक्शन ठीक होने लग जाएगा। साथ में हम हमारी एंकल, एंकल यानी कि टखना, बाहर की तरफ साइड में टखने से पीछे एक पॉइंट होता है यूबी सिक्सटी, यूरिनरी ब्लैडर का सिक्सटी, साठ नंबर का पॉइंट। यूबी मेरिडियन सबसे बड़ी नाड़ी है और उसमें टोटल सिक्सटी सेवन पॉइंट्स होते हैं। सबसे बड़ी नाड़ी हमारे शरीर में ब्लैडर की होती है। तो साठ नंबर का ये जो पॉइंट है एंकल से जस्ट पीछे, यहाँ भी हम सिडेट कर सकते हैं और काला रंग लगा सकते हैं। सिडेट करने के लिए आपको याद होगा कि हम उसे लगातार दबाव दे के रखें, कंटिन्यूस प्रेशर।
एक मिनट डेढ़ मिनट का लगातार दबाव देते हैं तो वो सिडेशन होता है। तो पहले सेडेट कर दें और उसके बाद वहाँ पर काला रंग लगा दें। काला रंग जो है छः घंटे लगा रहेगा, वो अपना सिडेशन थोड़ा थोड़ा करता रहेगा। इन दोनों का अभ्यास हम करें। पानी अधिक पिए। किसी भी इन्फेक्शन में हमें पानी अधिक पीना चाहिए। पानी जो है वो वॉश आउट करता है इन्फेक्शन को। इन सभी का हम प्रयोग करेंगे तो यूरिन इंफेक्शन को हम ठीक कर लेंगे।
अंजू वर्ष अंजू वर्मा जो साढ़े सात वर्ष साढ़े सात महीने से प्रेग्नेंट है, उनको बहुत ज़्यादा गैस और फ्रस्ट्रेशन की समस्या है।
प्रेगनेंसी जो है वो बायोलॉजिकल बॉडी पर एक लोड है। अब आपके माध्यम से दो शरीर को, एक आपका अपना शरीर और एक नव नवजात शिशु का जो शरीर डेवलप हो रहा है उसका भी न्यूट्रिशन आपके माध्यम से मिल रहा है। तो बहुत बार ऐसा होता है अगर हमारे शरीर में पहले से कोई प्रॉब्लम, छोटी मोटी प्रॉब्लम हो तो उस समय वो ज़्यादा परेशान करती है। अब जैसे यहाँ पर गैस की समस्या हो रही है तो गैस जो है वो हमारे शरीर में स्टमक और स्टमक के पीछे पैंक्रियाज, इन, इनका हेल्थ को इंडिकेट करता है। तो अगर हम स्प्लीन पैंक्रियाज को मजबूत कर सकें तो हम गैस की समस्याओं को से फ्री हो सकते हैं। तो उसके लिए हमारे हाथ में पी सी फोर और P C six acupressure point जो है वो सबसे अच्छा होता है। पी सी सिक्स पेरिकार्डियम सिक्स दोनों हाथ में कलाई के चौड़ाई से सेंटर और रिस्ट फिंगर से तीन अंगुल के डिस्टेंस पे यहाँ पर जेंटली करें। देखिए प्रेगनेंसी में थोड़ा एक्यूप्रेशर के मामले में थोड़ा सा सावधानी बरतने की जरूरत है, ज़्यादा ताकत हम ना लगाएं। एक्यूप्रेशर में बहुत लोग ऐसा मानते हैं कि अगर जोर जोर से दबाएं तो ज़्यादा फायदा होता है, ऐसा नहीं है। Frequency is more important than pressure. कितनी बार आप करते हैं वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि आप कितनी जोर से करते हैं। थोड़ा थोड़ा ताकत से भी अगर आप ज़्यादा बार करते हैं तो वो ज़्यादा फायदेमंद है। तो पी सी सिक्स एक्यूप्रेशर पॉइंट को हम टोन कर सकते हैं, मसाज कर सकते हैं। पी सी सिक्स के अलावा एक पी सी फोर एक्यूप्रेशर पॉइंट होता है, उससे पे भी काम किया जा सकता है। अपने भोजन में थोड़ा ध्यान दें। मिलेट का खमीर बहुत अच्छा भोजन है, उसको थोड़ा लें और अपने जीवन में ध्यान को जरूर जोड़ें। ध्यान सबसे बड़ा अस्त्र है अपने आप को स्वस्थ रखने का। Doctor Doctor Se Pucho प्रोग्राम में हम आप जुड़े, उसके लिए धन्यवाद। आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, ध्यान को अपनाते रहें। धन्यवाद।